नमस्कार, आप देख रहे हैं News Observer. मैं हूँ आपके साथ नीति पुरोहित। बढ़ते हैं आज की खबरों की ओर। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी गुरुवार को चुनाव प्रचार के अंतिम दिन Rajsamand के देवगढ़ में जनसभा करने पहुँचे, जहाँ विजय संकल्प सभा को संबोधित करते हुए प्रधानमंत्री मोदी ने कहा, साथियों, आज मैं सभा में बता देता हूँ कि चुनाव परिणाम निश्चित हैं। साथियों, बीते दिनों मुझे राजस्थान के कोने कोने में जाने को मिला, हर जगह बस एक ही बात सुनाई देती है, गहलोत जी कोनी मिले वोट जी। इस चुनाव की एक और खास बात यह है कि हमारी माताओं बहनों ने भाजपा का झंडा उठा लिया है। राजस्थान ने आज तक इससे बड़ी महिला विरोधी सरकार नहीं देखी, इसलिए राजस्थान के जन जन ने कांग्रेस सरकार को उखाड़ फेंकने का संकल्प ले लिया है। प्रधानमंत्री मोदी ने भरी सभा में दावा करते हुए कहा कि अब राजस्थान में गहलोत सरकार की वापसी कभी नहीं होगी।
मैं जहां जहां भी राजस्थान में गया, करीब करीब हर कोने में जाने को मौका मिला। मैंने छोटे छोटे बच्चों की भावनाओं को समझा, माताओं बहनों को सुना, यहाँ के राजनीति के खिलाड़ियों को सुना। हर प्रकार से एक ही गुंज सुनाई देती थी, एक ही बात सुनाई देती है, गहलोत जी, एक ही बात सुनाई देती है, गहलोत जी कोनी मिले वोट जी। राजस्थान के जन जन ने कांग्रेस सरकार को उखाड़ फेंकने का संकल्प ले लिया है और अपनी सौगंध का मान रखना, ये तो राजस्थान की धरती की अपनी ताकत है और यहाँ की जनता उसे जानती भी है। और इसलिए कल मैंने ये डंके की चोट पर कहा है, राजस्थान में इस बार तो नहीं, कभी भी, ये शब्द मेरे याद रखना, देवउठी एकादशी को बोल रहा हूं, देवगढ़ में बोल रहा हूं, इस बार तो छोड़ दीजिए, अब राजस्थान में कभी भी गहलोत सरकार की वापसी नहीं होगी।
जम्मू कश्मीर।